Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आया हूं आपके लिए green olympiad से रिलेटेड ये क्वेश्चंस की वीडियो, जिसे आप यूज़ कर सकते हो green olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इसके अंदर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। तो ये स्क्रीन पर है आपके लिए क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, river delta is form from deposition of the sediments carried by a lake, ocean और reservoir. Name the largest delta form by the Ganga, Brahmaputra and मेघना। इस क्वेश्चन में आपसे ना गंगा रिवर, ब्रह्मपुत्रा रिवर और मेघना रिवर, इन तीनों को कंबाइन करके जो डिपोजिशन सेडिमेंट्स कैरिड करते हैं और जो क्रिएट होता है, तो सबसे बड़ा जो एक तरह से डिपोजिशन क्या है उसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। यानी कि आप ये कह सकते हो रिवर डेल्टा जो क्रिएट होता है इन तीनों रिवर को मिला करके, उसका नाम आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। और आपके लिए ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि सुंदरबंस, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कुरुवदीव, ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है महानंदी रिवर डेल्टा और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है कि नर्मदा। तो ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए। इन चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि रिवर डेल्टा जो फॉर्म की जाती है इन तीनों रिवर के द्वारा, उस डेल्टा का आपको आइडेंटिफाई करना है, उसका नाम। तो अगर इसके नाम की बात करें तो इसमें करेक्ट आंसर जो आपका हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि सुंदरबन जो है वो लार्जेस्ट डेल्टा है और ये जो डेल्टा फॉर्म की जाती है गंगा रिवर, ब्रह्मपुत्रा रिवर और मेघना रिवर, इन तीनों को कंबाइंड होने से, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है who is the current minister for environment, forest and climate change in India. देखिए ये जो क्वेश्चन है, जिस टाइम ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था तब उस टाइम मिनिस्टर जो थे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्वेश्चंस दे रखे हैं। जैसे यहाँ चार ऑप्शंस दे रखे हैं कि श्री अनिल माधव देव, उसके बाद ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि श्री सुरेश प्रभु और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि प्रकाश जावड़ेकर। तो ये जो तीन नाम है और नीचे फोर्थ ऑप्शन में आपको दे रखा है नन ऑफ the above. इन चारों में से करेक्ट आंसर आपको चूज करना है। तो जब ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आया था उस टाइम जो इसके मिनिस्टर थे, यानी कि आप कह सकते हो कि environment minister, forest and climate के जो मिनिस्टर थे, उस टाइम जो मिनिस्टर थे उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि श्री प्रकाश जावड़ेकर जो थे उस टाइम ये इसके मिनिस्टर हुआ करते थे, तो करेक्ट आंसर हो गया। लेकिन अभी आपको क्या करना है, जैसे आप green olympiad की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज के टाइम पे, करंट टाइम पे इसके मिनिस्टर कौन है उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। तो आप बेटर ये कि आप गूगल करके लिस्ट तैयार कर लीजिए इस टाइप की कि आज के टाइम पे मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है और यूनियन मिनिस्टर कौन है environment, forest and climate change के। ठीक है, कमेंट करके मुझे भी बताइएगा कि आज के टाइम पे इसके मिनिस्टर कौन है। लेकिन जब ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था उस टाइम प्रकाश जावड़ेकर इसके मिनिस्टर हुआ करते थे, तो आप कह सकते हो कि करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके बाद मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है green house gases that are present in the atmosphere trap energy from the sun. If these gases were absent, heat waves escape back into the space. Which of these is not not a direct green house gas. देखिए, जब ग्रीन हाउस गैस के बारे में थोड़ा सा आपको इसके बैकग्राउंड में इंफॉर्मेशन दी गई कि जो ग्रीन हाउस गैस होते हैं वो क्या करते हैं कि एटमॉस्फेयर में जो भी कंटेन होता है, अगर ये ग्रीन हाउस गैस नहीं होगा तो ये जो हीट वगैरह जो आता है, एनर्जी जो सन से आती है, वो दोबारा वापस चली जाएगी। लेकिन इन गैस के होने से बेनिफिट हमें ये होता है कि हमारे जो इन्वायरमेंट में और हमारे जो अर्थ पे एक अच्छा क्लाइमेट बना रहता है। तो अब क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है कि इन गैसों के बारे में पूछा जा रहा है which of these is not a direct green house gas. जैसे आपको ऑप्शंस दे दिया गया, इसमें से कौन सा ऐसा गैस है जो डायरेक्ट ग्रीन हाउस गैस की कैटेगरी के अंदर नहीं आता है, तो वो आपको बताना है। यानी कि ग्रीन हाउस गैस जो सा नहीं है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो जैसे यहाँ ऑप्शन 4 दे रखे हैं, चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट है, बाकी 3 रॉन्ग है। जैसे फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है ये जो बात की जा रही है मीथेन गैस की, और ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कि नाइट्रस ऑक्साइड जो होता है ये गैस कह सकते हो जो ग्रीन हाउस गैस की कैटेगरी के अंदर नहीं आता है। थर्ड आपसे बोला जा रहा है सल्फर हेक्साफ्लोराइड, इस गैस के बारे में आप कह सकते हो जो कि डायरेक्ट ग्रीन हाउस गैस नहीं है। और ऑप्शन फोर्थ में आपको बोला जा रहा है कि कार्बन मोनोऑक्साइड, ये आपको बोला जा रहा है कि ये ग्रीन हाउस गैस की कैटेगरी के अंदर नहीं आता, जो डायरेक्टली आप कह सकते हो। तो इन चारों में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है इसके अंदर से। तो इसमें अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो आपको ऑप्शन डी आपको दे रखा है, यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड यानी CO की अगर हम बात करें, ये एक ऐसा गैस है जो कि ग्रीन हाउस गैस की कैटेगरी के अंदर नहीं आता है, तो इस हिसाब से हमारा ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी अगर मीथेन की बात करें, नाइट्रस ऑक्साइड की बात करें या सल्फर हेक्साफ्लोराइड की बात करें, ये सब की सब ग्रीन हाउस गैस की कैटेगरी के अंदर आती है। हमें नॉट बोला गया था, नॉट के अकॉर्डिंग हमें आंसर करना है। एग्जाम में कई बार ऐसा भी होता है कि आपको आंसर पता होता है लेकिन एक जो सिंपल सा वर्ड है नॉट, इसको आप रीड नहीं करते और इसके हिसाब से आप क्वेश्चन गलत कर जाते हो। जैसे आपको फर्स्ट ऑप्शन ही दिख गया मीथेन, तो आप सोचते हो कि हाँ मीथेन तो ग्रीन हाउस गैस की कैटेगरी के अंदर आता है और इस हिसाब से आप उस ऑप्शन को चूज कर लेते हो। तो आप ध्यान रखिएगा, not word जरूर रीड करिएगा ठीक से और अंडरलाइन जरूर कर लीजिएगा ताकि आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते टाइम कोई भी मिस्टेक ना करें। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, जैसे ये स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है the air that we breathe contain a number of gases, oxygen being one of the most abundant. देखिए जब भी हम सांस वगैरह लेते हैं तो सबसे ज्यादा जो हमें यूजफुल हमारे लिए गैस है वो ऑक्सीजन है। ये क्वेश्चन में पहले आपको बताया गया। फर्दर आपसे पूछा जा रहा है which is the other gases which along with the oxygen comprise 99% of the atmosphere. देखिए हम लोग सब जानते हैं कि ऑक्सीजन हमारे लिए यूजफुल है और इस गैस के बिना हम सर्वाइव भी नहीं कर सकते। लेकिन हमारे एटमॉस्फेयर में बात करें तो ऑक्सीजन के अलावा यानी O2 के अलावा भी कुछ और गैस है जो कि 99% आप कह सकते हो हमारे एटमॉस्फेयर में रहते हैं। तो वो कौन सा गैस है, उस गैस के बारे में आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। और यहाँ आपको चार ऑप्शंस दे दिए गए। इन चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर क्या है, यानी कि आपको उस गैस को आइडेंटिफाई करना है जो एटमॉस्फेयर में सबसे ज्यादा है आज के टाइम पर। जैसे ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है नाइट्रोजन, और ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है आर्गोन, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है वाटर वेपर। तो इन चारों में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। तो अगर हम बात करें हमारे एटमॉस्फेयर की, यानी कि अर्थ के एटमॉस्फेयर की बात करें, तो यहाँ सबसे ज्यादा नाइट्रोजन गैस आपको देखने को मिल जाएगा। देखने को तो नहीं मिलेगा बट होता है ये, ठीक है। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि हमारे एटमॉस्फेयर में, यानी कि अर्थ के एटमॉस्फेयर में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन गैस होता है। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा हमारा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। ऑक्सीजन के बाद सबसे ज्यादा एक तरह से कह सकते हो जो गैस है वो आपको नाइट्रोजन मिल जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है what is the place where a river meets a lake and ocean और the sea called. देखिए जब भी इस क्वेश्चन को पूछा जाए, जैसे क्वेश्चन रिवर से रिलेटेड है कि रिवर जब भी किसी लेक के पास जाके मीट करती है या ओशन के पास जाके मीट करती है या फिर किसी सी के पास जाके मीट करती है, तो उस प्लेस को क्या बोला जाता है, उस प्लेस के बारे में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, यानी कि उस जगह को क्या बोला जाता है, यहाँ पे आपको उसका आंसर बताना है। तो यहाँ आपको चार ऑप्शन दे दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपको करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग बोला जा रहा है इसे हम रिवर बेसिन बोलते हैं, और ऑप्शन बी में बोला जा रहा है इसे हम सोर्स बोलते हैं, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है माउथ बोलते हैं, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है ट्रिब्यूटरी बोलते हैं। देखिए जैसे कोई रिवर फ्लो हो रही है, ऐसे आ रही है, और यहाँ पे मान लो ये सी है या फिर आप कह सकते हो ओशन है, ये लेक है, और रिवर यहाँ पे से कनेक्ट होकर ये पानी इसमें मिक्स हो जा रहा है। तो ये वाला जो पॉइंट है जहां पे ये मीट हो रही है, इस पॉइंट के बारे में आपसे पूछा जा रहा है, इस प्लेस को क्या बोलते हैं, ये है आपके लिए क्वेश्चन। तो ये चार ऑप्शन है, आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लीजिए। तो इस क्वेश्चन के करेक्ट आंसर की बात करें तो जो आपके यहाँ ऑप्शन सी दे रखा है, यानी कि माउथ, माउथ बोला जाता है उस प्लेस को जहां पे कोई भी रिवर किसी लेक से या ओशन से या सी से मीट करती है। तो ठीक है, तो जैसे इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था तो आप यहाँ पे सी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं अपने आंसर के लिए। ठीक है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट करें, यानी आपका स्कोर क्या रहा। वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी green olympiad से रिलेटेड और भी वीडियो मैं आपके लिए चैनल पर ला सकूं। चैनल feiendspreparation को और जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और इसके अलावा मेरा इस चैनल को यानी मिस्टर कृष्णा शाह को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। कोई डाउट है, कोई क्यूरी है तो आप नीचे कमेंट में लिख के पूछ सकते हो। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके भी पूछ सकते हो। मेरी आईडी है @mrkrishnashah, जहां मैं आपके मैसेज का, आपकी क्यूरीज का इंतजार करूंगा और आपको रिप्लाई भी जरूर करूंगा। तो thanks for watching, bye bye.